Hello everyone, welcome to Testbook super coaching. आज हम बात करने वाले हैं आपको Exam Centre में जाते टाइम क्या-क्या लेके जाना है, क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, आपके एडमिट कार्ड पर क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं, उन सारे चीज़ों के बारे में बात करेंगे। क्योंकि आपने देखा होगा कि जो आपका एडमिट कार्ड रिलीज हुआ है उसमें एक पेज एक्स्ट्रा और ऐड हुआ है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। क्या इंस्ट्रक्शंस एनटीए ने और इंक्रीज किए हैं, क्या-क्या चीज़ों का आपका ध्यान रखना है एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग, तो वो सारी चीज़ों पर हम बात करने वाले हैं। एडमिट कार्ड अगर हम देखें, ये एक स्टूडेंट का एडमिट कार्ड है जो कि मैंने आपको दिखाने के लिए लिया है। इसका अगर देखें एग्जाम टाइम जो है वो थ्री टू सिक्स है, मतलब सेकंड शिफ्ट का इनका एग्जाम है। तो अगर हम बात करें जिसका सेकंड शिफ्ट का एग्जाम है उसका जो गेट क्लोजिंग टाइम है, मतलब जो भी आपका सेंटर है उसका जो गेट क्लोज हो जाएगा वो हाफ एन आवर पहले हो जाएगा, जो कि टू थर्टी। शिफ्ट टू का एग्जाम है, अगर थ्री तीन बजे आपका एग्जाम स्टार्ट हो रहा है तो टू थर्टी पर आपका गेट क्लोज हो जाएगा। आपको बहुत आ, पहले ही, एक घंटे पहले ही ट्राई करिएगा कि आप Exam Centre पर पहुंच जाएं, सो दैट आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। जो कि आपका रिपोर्टिंग टाइम बोला गया है कि वन पी एम, तो आपको ट्राई करना है कि वन पी एम पर आप वहां पर पहुंच जाएं, सो दैट आपको कोई भी डिफिकल्टीज फेस ना हो। ये तो आप बात होगी रिपोर्टिंग टाइम की। यहाँ पर बोला गया है कि कैंडिडेट्स फोटो, जो भी आपने एडमिट कार्ड में फोटो लगाया हुआ है वही ट्राई करिए, यहाँ पे आप पेस्ट करके ले जाएंगे। यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि same as uploaded on the application form to be affix before reaching the centre. Centre से पहले ही आप घर से ही ये फोटो लगा के जाइएगा, वो uh, यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे लेफ्ट थंब इंप्रेशन भी, जो आपका लेफ्ट हैंड है उसका लेफ्ट थंब का इंप्रेशन भी यहाँ पे पहले से ही लगा के जाना है। और ये यहाँ पे सिग्नेचर का है, सिग्नेचर का यहाँ पे बोला गया है कि आपको सिग्नेचर वहां पर सामने ही करना है, इन्विजिलेटर के सामने ही एग्जामिनेशन हॉल में करना है। तो ये इंस्ट्रक्शंस आपको इस पेज पर देखने को मिलेंगे। अगर हम आगे इंस्ट्रक्शंस की बात करें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ पे लिखे हैं, एक एक करके हम सबकी बात करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे तो ये लिखा हुआ है no candidate would be allowed to the centre of the examination centre without admit card and undertaking valid ID proof. मतलब आपको एडमिट कार्ड लेके जाना है, बिना एडमिट कार्ड का किसी को अलाउ नहीं किया जाएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। और क्या-क्या चीज़ें लेके जाना है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं कि पर्सनल ट्रांसपेरेंट बोतल, अगर आप बोतल लेके जा रहे हैं, पानी की बोतल लेके जा रहे हैं, वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। और जो पेन है आपको लेके जाना है वो भी बॉल पॉइंट होना चाहिए और ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, वो भी आपका ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, तभी वहाँ पे अलाउ करेंगे। And then admit card, admit card आपको डाउनलोड करना है। क्लियर प्रिंट आउट लिखा हुआ है यहाँ पे, ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि आपको कलर प्रिंट कराना है या ब्लैक एंड वाइट कराना है, तो आप कैसा भी करा सकते हो, बस क्लियरली दिखना चाहिए वहाँ पे आपकी फोटो और जो भी इंफॉर्मेशन दी हुई है वो क्लियरली वहाँ पे विजिबल होना चाहिए। देन यहाँ पे मेंशन किया गया है कि passport size photograph, passport size photograph आपको एक लेके जानी है। आप अपने एडमिट कार्ड का जो अभी मैंने आपको बताया था, यहाँ पे ऑलरेडी आप पेस्ट कर लेंगे। एक फोटोग्राफ साथ में लेके भी जाइए, सो दैट अगर कहीं पर आपको होता है, इशूज होता है कि ये सेम फोटोग्राफ नहीं है, तो वहाँ पर वहाँ पर यूज हो सकती है। ठीक है, एक फोटोग्राफ पासपोर्ट साइज आपको लेके जानी है। ओरिजिनल वैलिड आईडी प्रूफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार होता है कि स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि अपनी जो आईडी प्रूफ होता है वो फोटोकॉपी लिए जाते हैं, तो आपको ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेके जाना है। मैं आपको एक सजेशन और दूंगा कि आप दो आईडी प्रूफ लेके जाइए, एक आधार कार्ड ले लीजिए या पैन कार्ड लेना है, ड्राइविंग लाइसेंस लेना है, ये आप दो आईडी प्रूफ लेके जाएंगे तो वो बेटर रहेगा। यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि क्या क्या आईडी प्रूफ आप लेके जा सकते हैं। आधार कार्ड लेके जा सकते हैं और आप लेके जा सकते हैं, यहाँ पे पैन कार्ड भी लिखा है, ड्राइविंग लाइसेंस भी लिखा है और वोटर आईडी लेके जा सकते हैं, आधार कार्ड यहाँ पे लेके जा सकते हैं। तो ये सारी है जो वैलिड आईडी प्रूफ आपको लेके जाने हैं। आईडी प्रूफ के बिना आपको एंट्री नहीं मिलेगी, तो आपको जो ओरिजिनल आईडी प्रूफ है वही लेके जाना है। ये नहीं भूलना है कि आपने तीन से चार महीने तक आपने मेहनत करी, अगर आप ये भूल जाएंगे तो आप एग्जाम नहीं दे पाएंगे, तो आपको ये बिल्कुल भी नहीं भूलना है। ठीक है, तो ये सारे इंस्ट्रक्शंस हैं जो आपको फॉलो करने हैं एग्जाम के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको एक से डेढ़ घंटे पहले ही Exam Centre पर पहुंच जाना है, सो दैट आप फुली काम रहें, कि वो आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है। क्योंकि जब आप लास्ट में भागम भाग में करते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है कि आप जो सेंटर सोचा हुआ था सेंटर कहीं दूर होता है, तो आप एकदम लास्ट में पहुंचते हैं, तो उस वो सिचुएशन में नहीं पड़ना है। आपको पहले से ही सेंटर पर पहुंच जाना है, कंफर्टली आराम से बैठना है, सो दैट आप जब क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे हो आप बिल्कुल ही काम रहें। क्योंकि ये जब आप काम रहेंगे, क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ेंगे, तो उसके सॉल्व होने की टेंडेंसी और बढ़ जाती है और आप अपना स्कोर इसी तरीके से आप बढ़ा सकते हैं। Thank you everyone. अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप लाइक कर सकते हैं सेशन को। Thank you everyone.